नमस्कार, मैं हूं राज और आप देख रहे हैं प्योर पॉलिटिक्स। आज मैं आपको बताऊंगा कि एक लंबे समय से कैसे अमेरिका ये कोशिश कर रहा है कि भारत को दबाकर, भारत का हाथ ऐंठकर वो अपनी बात मनवाने के लिए भारत को मजबूर किया जाए। मोदी सरकार बनने से पहले यानी 2014 से पहले अमेरिका इसमें कई बार कामयाब हो भी जाता था, लेकिन नरेंद्र मोदी की सरकार बनने के बाद अमेरिका की ये सारी कोशिशें नाकाम होती दिख रही हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने अमेरिका के दबाव के आगे न सिर्फ झुकने से इनकार कर दिया, बल्कि साफ-साफ चेतावनी भी दे दी है कि भारत के साथ गुलामों की तरह व्यवहार करने की अमेरिकी कोशिश कभी भी कामयाब नहीं होगी। लेकिन मजे की बात यह है कि अमेरिका ने हार नहीं मानी है। दबाव बनाने की अपनी नीति पर वो आज भी चल रहा है। हाथ ऐंठने की उसकी कोशिश आज भी जारी है। मोदी के झुकने से इनकार करने के फैसले से अमेरिका इतना बौखला गया है कि अब वो विपक्ष के नेताओं के साथ मिलकर, ये जो कायर नेता हैं विपक्ष के, उनके साथ मिलकर मोदी सरकार के खिलाफ साजिशें रच रहा है। इसके बारे में हमने पहले भी प्योर पॉलिटिक्स में आपके साथ विस्तार से चर्चा की है। अब ताजा वाकया यह है कि अमेरिका भारत के ऊपर यह दबाव बना रहा है कि वो Russian state media, वहाँ की जो स्टेट मीडिया है RT, उसको बैन कर दे, उसको ब्लॉक कर दे। अब अमेरिकी अधिकारियों ने भारत के विदेश मंत्रालय से कहा है कि वे रशियन disinformation यानी रूसी दुष्प्रचार, तथाकथित रूसी दुष्प्रचार के खिलाफ उनकी कार्रवाई में शामिल हों, जिसमें मान्यता रद्द करना और पत्रकारों के खिलाफ सैंक्शन लगाना शामिल है। अब अमेरिकी विदेश विभाग ने कहा है कि उसने ब्रिटेन और कनाडा के साथ मिलकर एक संयुक्त कूटनीतिक अभियान शुरू किया है ताकि RT और रूसी दुष्प्रचार से उत्पन्न खतरे से निपटने में दुनिया भर के सहयोगियों और साझेदारों को उनके साथ शामिल होने के लिए एकजुट किया जा सके। अब सोचिए अमेरिका के साथ कौन से देश खड़े हैं? ब्रिटेन और कनाडा, जो अमेरिका के सामने बोलने की कभी हिम्मत नहीं कर सकते। अमेरिका ये चाहता है कि भारत भी उन्हीं गुलामों की लिस्ट में शामिल हो जाए। लेकिन मोदी सरकार ने अमेरिका की इस अनुचित मांग को, जो सर्वथा अनुचित है, उसको बिल्कुल नजरअंदाज कर दिया है।
हालांकि विदेश मंत्रालय ने इस मुद्दे पर आधिकारिक रूप से तो कुछ नहीं कहा है, लेकिन सरकारी अधिकारियों ने मीडिया को बताया है कि ऐसे प्रतिबंधों पर बहस भारत के लिए प्रासंगिक नहीं है। मतलब भारत ने साफ-साफ संदेश दे दिया है कि यह मुद्दा आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है, हमारे लिए नहीं है। भारत के लिए मुद्दा महत्वपूर्ण नहीं है। क्यों भाई? सवाल यह है कि क्या अमेरिकी सरकार वाशिंगटन पोस्ट और न्यूयॉर्क टाइम्स जैसे अमेरिकी मीडिया संस्थानों के खिलाफ एक्शन लेगी जो लगातार भारत के खिलाफ दुष्प्रचार में लगे हुए हैं? चुन चुनकर भारत विरोधी खबरों को ये अमेरिकी मीडिया जो है वो पब्लिश करती है। चुन चुनकर भारत विरोधी और हिंदू विरोधी पत्रकारों और एक्टिविस्टों को लिखने का मौका देती है अपने एडिटोरियल पेज पे। तो क्या उनके खिलाफ कोई एक्शन लिया गया है आज तक? या अगर भारत कहे तो क्या अमेरिका उनके खिलाफ कभी एक्शन लेगा? मोदी सरकार ने अमेरिका की इस अनुचित मांग को, यानी RT को बैन करने और उसके पत्रकारों को सैंक्शन करने की मांग को ठुकराकर बिल्कुल सही काम किया है, क्योंकि अमेरिका अपने देश में भारत के खिलाफ जो दुष्प्रचार कर रहे हैं उनके खिलाफ तो उन्होंने कोई एक्शन लिया नहीं है। और सवाल यह है कि अमेरिका के प्रेस फ्रीडम से संबंधित लंबे चौड़े भाषणों का क्या हुआ? आज वो कह रहे हैं कि RT को बैन कर दो, लेकिन अभी तक तो वो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात करते थे, मीडिया के ऊपर किसी भी तरह के बैन के खिलाफ वो बात करते थे। तो क्या कोई मीडिया ग्रुप अगर आपके हिसाब से नहीं चल रहा है तो आप उसे प्रतिबंधित कर देंगे? यही है आपका प्रेस फ्रीडम के प्रति समर्पण। ये तो आपकी दोहरी नीति को ही दिखाता है। नहीं, ये अमेरिका की दोहरी नीति को ही दिखाता है और ये कुछ नहीं है। वैसे मैं आपको बताऊं कि भारत को दबाने की ये कोशिश कोई नई नहीं है। भारत की जो मोदी सरकार है उसकी स्वतंत्र विदेश नीति हमेशा से अमेरिका की आंख में चुभती रही है। खासकर रूस से संबंधित भारत की जो नीति है वो अमेरिका को कभी पसंद नहीं आई है। आपको याद होगा कि किस तरह से प्रधानमंत्री मोदी के रूस दौरे को रोकने के लिए अमेरिका ने दबाव बनाया था, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने उस दबाव के आगे झुकने से साफ इनकार कर दिया था। एक बात और, मोदी सरकार को इस बात पर भी पुनर्विचार करना चाहिए कि क्या रक्षा के क्षेत्र में अमेरिका के ऊपर एक हद से ज़्यादा निर्भरता ठीक है। देखिए, अमेरिकी इंजन निर्माता जनरल इलेक्ट्रिक ने तेजस, भारत का जो एलसीए है तेजस, उसको शक्ति देने वाले G F four zero four jet engine की डिलीवरी में देरी कर दी है। उसका जो डेडलाइन था वो मार्च था, लेकिन उसने ये कह करके सप्लाई करना बंद कर दिया कि कुछ इश्यूज हैं इसमें, सप्लाई चेन का कुछ इश्यू है, और ये भारत का जो पूरा प्रोजेक्ट है वो अधर में लटक गया।
अब उसके बाद क्या हुआ, जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, उनको दौड़कर अमेरिका जाना पड़ा और वहां जाकर के उन्होंने इस मुद्दे को उठाया, सरकार के साथ उठाया। तब जाकर के ये अब कहा गया है कि ये जो जी फोर जीरो फोर जो इंजन है, इसकी सप्लाई नवंबर से शुरू होगी। तो क्या अमेरिका एक रिलायबल डिफेंस पार्टनर हो सकता है? क्या इस बात की संभावना नहीं है कि वो कोई भी मुद्दा उठा करके, जैसे उसने कहा कि RT को आप बैन कर दीजिए, आप नहीं बैन कर रहे हैं, वो इसी को मुद्दा बना करके इंजन की सप्लाई रोक देगा, तब आप क्या करेंगे? और इससे आगे भी आप देखिए, जिस तरह से भारत की निर्भरता अमेरिका के ऊपर रक्षा के क्षेत्र में बढ़ती जा रही है, उस पर भी सरकार को पुनर्विचार करने की जरूरत है। क्योंकि देखिए, ये तो 404 की बात हुई, जनरल इलेक्ट्रिक्स का ही जो एफ फोर वन फोर है, जिसका इस्तेमाल तेजस मार्क टू और फिफ्थ जनरेशन के ए एम सी ए के लिए होगा और जिसके लिए 80% टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की बात हो रही है, जो डील हुई है दोनों सरकारों के बीच में, उसके लिए भी भारत को सतर्क रहने की ज़रूरत है और विकल्प हमेशा ध्यान में रखने की ज़रूरत है, क्योंकि अमेरिका का कोई भरोसा नहीं है। अमेरिका किसी भी छोटे मुद्दे को बड़ा बनाकर या ये कह करके कि आप हमारे स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट में हमारे साथ नहीं हैं, वो इसको भी डिले कर सकता है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर रोक सकता है, स्पेयर पार्ट्स की सप्लाई रोक सकता है। तो अमेरिका बिल्कुल भी रिलायबल पार्टनर नहीं है और जिस तरह से दबाव बनाने की रणनीति पर अमेरिका चल रहा है, तो भारत की सरकार को, नरेंद्र मोदी की सरकार को काफ़ी सतर्क रहने की ज़रूरत है और अपने सारे विकल्प खुले रखने की ज़रूरत है और इस बात के लिए तैयार रहने की ज़रूरत है कि अगर अमेरिका स्पेयर पार्ट्स की सप्लाई बंद कर देगा, इंजन की सप्लाई बंद कर देगा, तो फिर आप क्या करेंगे? 404 की स्थिति तो ये है, 414 तो और भी ज़्यादा क्रूशियल एक इंजन होगा भारत के स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट के लिए। ये भारत को और मोदी सरकार को कभी भूलना नहीं चाहिए कि अमेरिका का कोई भरोसा नहीं है, वो कभी भी धोखा दे सकता है, कभी भी गच्चा दे सकता है। अब देखिए, बड़ी बात यह है कि मोदी सरकार अब मुखर होकर अपना पक्ष रख रही है। अब वो बोलने से डर नहीं रहे हैं। खास करके विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर, वो भारत का पक्ष अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर मजबूती से रख रहे हैं और वो साफ-साफ कह रहे हैं कि भारत की विदेश नीति अब कभी भी किसी दूसरे देश के इशारे पर नहीं चलेगी। आपको, आपने देखा होगा कि रूस से तेल आयात पर पहले उन्होंने अमेरिका और यूरोप को कैसे खरी खरी सुनाई। उन्होंने साफ कह दिया कि अगर यूरोप रूस से गैस खरीद सकता है तो भारत तेल क्यों नहीं खरीद सकता। सबकी बोलती बंद हो गई जयशंकर के इस जवाब से। इतना ही नहीं, जयशंकर अब सारे अंतर्राष्ट्रीय मंचों पे जब वो बैठते हैं और बोलते हैं तो भारत की जो विदेश नीति है उस पे बेल बिल्कुल बिना किसी लाग लपेट के साफ-साफ बात करते हैं। अभी उनसे एक विदेशी पत्रकार ने पूछा कि ये ब्रिक्स की जरूरत क्यों आन पड़ी।
क्योंकि देखिए, ब्रिक्स की जो ताकत बढ़ रही है, दुनिया के बहुत सारे देश ब्रिक्स में जो शामिल हो रहे हैं, उससे अमेरिका भी घबराया हुआ है और यूरोप भी घबराया हुआ है। तो जब उनसे ये पूछा गया कि ब्रिक्स की जरूरत क्यों पड़ी, आपने क्यों ब्रिक्स बनाया, तो जयशंकर ने क्या कहा? उन्होंने कहा कि भाई आपने जी सेवन बनाया था और ये कह दिया कि जी सेवन में सबकी एंट्री नहीं है, तो आप अगर हमें एंट्री नहीं देंगे तो हमने अपना ग्रुप बना लिया। आपने पहले कभी देखा था कि भारत ने कभी इस तरह से मजबूती के साथ अपना पक्ष रखा हो और बिल्कुल पलट करके जवाब दिया हो? आपने पहले नहीं देखा होगा। ये कांग्रेस की सरकार में, यूपीए की सरकार में ये आपने नहीं देखा होगा। ये चीज़ आप मोदी सरकार में ही देख रहे हैं। और इस तरह का जवाब देने वाले डॉक्टर जयशंकर संभवतः पहले विदेश मंत्री हैं। और मैं आपको बताऊं कि सबसे जबरदस्त जवाब डॉक्टर जयशंकर ने इस बात पर दिया, जो ये खबरें आए कि विपक्ष के साथ मिलकर अमेरिका जो साजिश रच रहा है, उस पर डॉक्टर जयशंकर ने बहुत ही जबरदस्त जवाब भी दिया और इशारों में धमकी भी दी है। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि आप ये जो हरकत कर रहे हैं, हमारे देश में आकर के सरकार के विरोधियों के साथ ये कॉन्फिडेंशियल मीटिंग्स आप कर रहे हैं, अगर हम यही काम आपके देश में करना शुरू कर दें तो आपको कैसा लगेगा? ये जयशंकर ने जो सवाल किया है ये अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण, काफ़ी महत्व रखता है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, एक बात बहुत स्पष्ट है कि मोदी सरकार अमेरिका की हर साजिश को देख रही है और समझ रही है। तो एक बात बहुत स्पष्ट है कि मोदी सरकार अमेरिका की हर साजिश को देख और समझ रही है, चाहे वो देश के अंदर आकर जिस तरह की साजिश रच रहे हैं या फिर पड़ोस में जिस तरह की साजिश रच रहे हैं। आपने देखा होगा बांग्लादेश में वो क्या कर रहे हैं। बांग्लादेश में भारत की जो मित्रवत सरकार थी उसको उन्होंने उसका तख्ता पलट करवा दिया और उसमें पाकिस्तान का हाथ रहा, उसमें चीन का हाथ रहा। वहां पर जाकर के अमेरिका ने न सिर्फ Sheikh Hasina के खिलाफ अभियान छेड़ने में पाकिस्तान परस्त ताकतों की मदद की, बल्कि आज वो वहाँ जो अमेरिकन एजेंट हैं प्रोफेसर यूनुस, उनके पीछे भी अमेरिका खड़ी है पूरी तरह से। और मोदी सरकार ये सब कुछ देख रही है, ये सब कुछ समझ रही है। और मैं आपको बताऊं कि अमेरिका के लाख दबाव के बावजूद मोदी सरकार ने ये साफ कर दिया कि वो Sheikh Hasina को सपोर्ट करना जारी रखेगी। अमेरिका के दबाव में वो Sheikh Hasina को सपोर्ट करना बंद कर दे, ये नहीं होगा। मोदी सरकार ने साफ-साफ कह दिया। तो मोदी सरकार न सिर्फ अमेरिका की साजिश को देख और समझ रही है, बल्कि ये संदेश भी दे रही है कि ये खेल जो तुम हमारे साथ खेल रहे हो, मतलब हमारे यहाँ आकर के जो विपक्षी दलों के साथ और विपक्षी नेताओं के साथ बैठ करके ये जो साजिश तुम रच रहे हो, ये खेल हम तुम्हारे साथ भी खेल सकते हैं। संदेश बहुत साफ है और अमेरिका को ये मैसेज मिल जाना चाहिए।
तो मोदी ने ना सिर्फ अमेरिका की गुलामी करने से साफ मना कर दिया है, बल्कि ये इशारा भी कर दिया है कि ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। आप सोचिए कि अमेरिका में अगर भारत के भारत की जो एम्बेसी है वहां पे, उसका कोई अधिकारी जा करके डोनाल्ड ट्रंप से मिलता है, कॉन्फिडेंशियल मीटिंग्स करता है वहां पे जा करके, तो Joe Biden क्या करेंगे? क्या इस बात को वे एक्सेप्ट कर लेंगे, स्वीकार कर लेंगे? वो नहीं कर लेंगे, ये बहुत बड़ा इशू बन जाएगा। लेकिन अमेरिकी अधिकारी, वहाँ के जो कॉन्सुलेट के जो अधिकारी हैं भारत में, जो उसकी एम्बेसी है, कॉन्सुलेट है, वहाँ के अधिकारी खुलेआम जाकर के भारत के जो विरोधी दल हैं, सरकार के जो विरोधी दल हैं, उनके नेताओं से खुलेआम वो जाकर के मिल रहे हैं, कॉन्फिडेंशियल बातचीत हो रही है, उसके बारे में सार्वजनिक तौर पे कुछ नहीं बताया जा रहा है। तो ये एक तरह से भारत के इंटरनल मैटर्स में इंटरफेयर करना है। और इसी के खिलाफ जयशंकर ने साफ-साफ चेतावनी दी, उनको बताया कि आप हमारे अंदरूनी मामलों में ये दखलंदाजी कर रहे हो, अगर यही काम हम आपके अंदरूनी मामले में करें तो फिर आपको कैसा लगेगा। तो ये बहुत स्पष्ट है कि मोदी सरकार किसी भी चीज़ को आंख बंद करके अब स्वीकार करने के मूड में बिल्कुल नहीं है। और अगर जो दबाव अमेरिका बनाना चाह रहा है, वो कभी बोलेगा प्रधानमंत्री रूस नहीं जाएंगे, आप RT को बैन कर दो, आप तेल ना खरीदो, तो ये साफ-साफ कह दिया गया है कि भाई आपकी बात अब नहीं चलेगी, बिल्कुल नहीं चलेगी। जो भारत के हित में होगा वही किया जाएगा, आपके दबाव से कुछ नहीं होने वाला है। तो अभी के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।